हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम ये जो पुराने पॉट होते हैं, इनके अंदर लगे हुए प्लांट्स, चाहे कितना भी सुंदर क्यों ना हो, वो भी बुरा ही लगता है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे पेंट के बारे में बताऊंगा जो हम किस तरीके से अपने गमले पर कर सकते हैं, वो भी बताऊंगा। और कौन सा बेस्ट रहता है मिट्टी के गमलों पर पेंट करने के लिए, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। और इस पेंट से आपके गमले जो है वो काफ़ी लंबे टाइम तक चलते हैं, भूरते नहीं हैं, टूटते नहीं हैं, उन्हें काफ़ी शाइनिंग भी मिलती है, चमक मिलती है और रखे हुए काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सबसे पहले हमें जो पोट है उसको साफ़ कर लेना, क्योंकि उसके ऊपर मिट्टी भी लगी रहती है। और ये देखिए इस पर काफ़ी गंदा हो गया है ये, जिससे कि इस पर जो भुर भी भुर भी रही है मिट्टी। तो इसको हम, ये फ़ाइल मिल जाती है लोकल हार्डवेयर स्टोर स्टोर से, तो वहाँ से आप ये फ़ाइल ख़रीद लाइए और इसके साथ इसको थोड़ा थोड़ा रब कीजिए, या फिर आप, आपके रब करने से इसकी जो सरफेस है वो थोड़ा क्लीन हो जाएगा। अब इसके आप किनारे देखिए, किनारे भी इसके काफ़ी ख़राब है, गंदे लग रहे हैं, तो इन्हें भी हम फाइल के साथ बिल्कुल प्लेन कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से, इस तरीके से हमें फाइल के साथ इसके जो किनारे हैं वो बना देने हैं, जिससे कि हमारे पॉट में पेंट होने के बाद बिल्कुल नए जैसी लुक आए। तो ये हमने इसके किनारे जो हैं वो रब कर लिए हैं। तो अब दोबारा फिर से आप कपड़े के साथ साफ़ कीजिए ताकि जो डस्ट वगैरह है वो उतर जाए और आपको क्लीन सरफेस मिले। तो हमारा क्लीन सरफेस हो गया है रेडी। चलिए अब हम इसे पेंट कर लेते हैं। पेंट करने का तरीका, पहले इसको उल्टा करके इसकी बॉटम में आप पेंट कीजिए, क्योंकि ये हमेशा मिट्टी के कांटेक्ट में रहता है और हमेशा इसको काफ़ी पानी का, बरसात का सब चीज़ें ये तली ही झेलती है, इसी के ऊपर पूरा पॉट बेस रहता है। तो इसे पेंट करेंगे नीचे से और फिर हम अपने पूरे पॉट को पेंट कर लेते हैं। पूरे पॉट पर पेंट कर देंगे। तो पूरे पेट पर, पॉट पर पेंट होने के बाद हमारा कुछ पॉट जो है इस तरीके का लगेगा। इसके चारों साइड पेंट होने के बाद हम इसको पलट लेंगे। तो चलिए इसको पहले पलट लेते हैं।
परे नो परे नो।
ये हमने अपने पॉट को पलट लिया है और अभी हमें इसके जो ऊपरी हिस्सा है उस पर हमें पेंट करना है। इसके हम ऊपरी किनारों पर भी पेंट करेंगे और लगभग तीन तीन इंच तक हम इसके अंदर भी पेंट कर देंगे, जहाँ पर हम हमारे जो पानी के लिए जगह खाली रहती है पॉट में, बाकी में मिट्टी भर जाती है नीचे, तो वहाँ तक हम इसको पेंट करेंगे और नीचे से हम खाली छोड़ देंगे क्योंकि इसके अंदर तो मिट्टी ही आने वाली है। तो ये पॉट जो है हमने पेंट किए हैं, लगभग 56 मेरे हो गए एक लीटर के पेंट में। तो ये है एक्सटीरियर जो पेंट आते हैं, एक्सटीरियर पेंट लेना आपको टेराकोटा कलर में। और इसमें जब हम छप्पन पॉट को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं दो सौ अस्सी रुपये आता है। दो सौ अस्सी रुपये का एक लीटर पेंट ये मुझे मिला था और इसमें मुझे छप्पन पॉट पेंट हो गए, जो पीछे आपको स्क्रीन में भी दिखाई दे रहे हैं। और दो सौ अस्सी रुपये में, यानी पाँच रुपये में एक पॉट मेरा तैयार हो गया। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। सोशल मीडिया पर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।